Hello friends, welcome back to your channel Accounts Guru. और आज आपसे शेयर करना चाहूंगा तीन तरह के बच्चे मुझसे डेली बेसिस पे इंटरेक्ट कर रहे हैं। एक राहुल की तरह जो आप शक्ल देख सकते हैं, एक है चतुर की तरह और एक है रैंचो की तरह। ये फर्क क्या है, ये कौन-कौन से बच्चे हैं मैं आपको बता दूं, और आपको कैसे बनना है रैंचो वो भी मैं आपको बता दूंगा। पहला डिस्कस करते हैं राहुल के बारे में। ये राहुल वो बच्चा है जो इस समय बहुत ही कंफ्यूज है, उसको जिंदगी में समझ ही नहीं आ रहा मैं क्या करूं, यानी न्यूट्रल है। जैसी लाइफ चल रही है चलने दो, जैसी क्लासेस हो रही है करने दो, जैसी प्रैक्टिस चल रही है मीडियोकर एवरेज परफॉर्मेंस, उसको इस जिंदगी से कुछ लेना देना नहीं है। क्यों? He is not clear about his why, यानी जो लाइफ का मकसद है, पर्पस है, उसको कुछ नहीं पता, इसलिए वो न्यूट्रल है। वो कहता है सानू की की फर्क पैंदा है, टर्म वन का रिजल्ट आए ना आए मुझे क्या फर्क पड़ता है, सिलेबस टर्म टू का क्या है उसको पता नहीं, चैप्टर्स क्या है फर्क ही नहीं पड़ता, पेपर ऑनलाइन ऑफलाइन हो कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी इसकी जिंदगी में आसपास क्या हो रहा है इसको परवाह नहीं है। दूसरी तरफ जो चतुर है उसको सब कुछ पता है, उसको पता है सिलेबस के बारे में, चैप्टर्स के बारे में, उसको पता है कि डीयू का एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है, बट उसने उस चिंता को इतना ओवरबर्डन कर लिया, इतना स्ट्रेस ले लिया, इतना एंग्जाइटी में है, इतना डिप्रेशन में जा चुका है कि लाइफ हैज बिकम हेल। यानी उसका पढ़ने का मन नहीं करता, मन नहीं करता कि मैं कुछ क्रिएटिव काम करूं, मन नहीं करता कि फैमिली वालों के साथ बैठ के अच्छी बातें करूं, हंसी मजाक करूं, बस कमरे में पड़ा रहता है बंद कर कर और ओवर थिंकिंग करता जा रहा है। सबसे पहले लिखेंगे आप में से इन दोनों में से राहुल और चतुर में से कौन है, जल्दी से पेन डाउन कीजिए चैट बॉक्स में, बिकॉज मैं देखना चाहता हूं आपकी ऑनेस्टी। अगर आप राहुल हैं तो भी खतरनाक बात है, अगर आप चतुर हैं तो ये उससे भी ज्यादा खतरनाक बात है। अब जो अगले 60 डेज बचे हैं वो आपको बहुत ही ब्यूटीफुल वे से प्लान करना पड़ेगा, किस तरह से आपको सक्सेस को पाना है वो मैं डिस्कस करना चाहूंगा। और ये अभी एकदम से नहीं होगा, जो भी आप काम कर रहे हैं मैं मानता हूं अभी प्रोग्रेस में होगा, यानी कि वर्क इन प्रोग्रेस अभी आप कर रहे हैं, और प्रोग्रेस यानी gradual improvement is a symptom that you are growing day by day. ये जो वर्क इन प्रोग्रेस है ये उन बच्चों को जो कि रैंचो है, ये हमेशा बिलीव करते हैं कि डेली बेसिस पे जहां मैं आज था मुझे उससे थोड़ा आगे जाना है, थोड़ा आगे जाना है, थोड़ा आगे जाना है, और अपने आप 100% तक पहुंच जाएंगे। लेकिन जो राहुल जैसे बच्चे हैं वो इनिशियल यहीं पर होते हैं, यहीं पर रहते हैं और पूरा का पूरा एकेडमिक सेशन बीत जाता है, वो आगे प्रोग्रेस नहीं करते। क्यों? क्योंकि उनको फ्यूचर से डर लगता है, यानी फियर होता है।
जिस इंसान को फियर है वो पहला स्टेप लेने में ही डरता है, वो राहुल के साथ होता है। बट वहीं पर जो चतुर है वो इतना ओवरवेल्म्ड हो गया कि कह रहा है कि मैं इतना रास्ता कैसे ट्रेवल करूंगा, और उस ओवरवेलमिंग सिचुएशन में ही gone into depression, stress में है, एंग्जाइटी में है। यानी जो गैप है जहां पे वो है और जहां पहुंचना चाहता है वो उसको सेल्फ बिलीफ ही नहीं है कि मैं कर पाऊंगा, और इसलिए उसकी शक्ल सैड थी। लेकिन वहीं पर जो हमारा रैंचो है, बहुत ही समझदार बच्चा, उसको एक चीज पता है कि ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट, ग्रेजुअल प्रोग्रेस, एक स्टेप भी अगर उसने आगे लिया है तो वो अपने 100% की तरफ जा रहा है। ये मैं कहना चाहूंगा उन दोनों बच्चों से, प्लीज मेरे बच्चे डेली आप प्रयास करें, डेली प्रोग्रेस, चाहे ग्रेजुअल प्रोग्रेस हो, इतना मार्जिनल प्रोग्रेस भी अगर हो रही है तो आप सही ट्रैक पे हैं। यानी कल जो आप थे और आज जो आप हैं, अगर थोड़ा सा भी आपने इंप्रूव कर लिया तो आज आपका एक बेटर वर्जन है। कल इससे बेहतर आएगा, परसों इससे और बेहतर आएगा। बट निरंतर सुबह उठकर ये चेक करो कि जो मैं कल था आज मैं उससे बेटर बनूंगा। और अगर मेरे बच्चों आपने ये फिलॉसफी लगा ली कि थोड़ा सा वर्किंग प्रोग्रेस और थोड़ा सा वर्किंग प्रोग्रेस और, तो आप अपने मंजिल तक जरूर पहुंच जाएंगे। जस्ट आपको एक चीज याद रखनी है, just get up, just go up and never stop. आपको रुकना नहीं है, थकना नहीं है, आपको हौसले बुलंद रखने हैं, बिकॉज आपका जो ड्रीम रिजल्ट है, ड्रीम सक्सेस है, वो आपका इंतजार कर रहा है। बस आपको उन सक्सेस की सीढ़ियां चार पांच स्टेप आपने पार करने हैं, और वो चार पांच स्टेप आपने कर लिए तो राहुल से, चतुर से आप कहां बन जाएंगे, आप बन जाएंगे रैंचो। तो वो चार पांच स्टेप कौन से हैं, चलिए वो सीढ़ियां चढ़ते हैं मेरे मेरे प्यारे बच्चों। वो जो सीढ़ी है सक्सेस की, वो पहला पायदान है विजन। यहां पर राहुल का विजन बिल्कुल भी नहीं था, चतुर का था, बट वो उस विजन की वजह से ओवरवेल्म हो गया, यानी उसको घबराहट हो गया, पैनिक हो गया कि ये मैं कैसे कर पाऊंगा, मैं कैसे सीबीएसई पढ़ूं और साथ में एंट्रेंस पढ़ूं। बट वहीं पर जो हमारा रैंचो था उसने एक एक कदम लिया और पहला स्टेप किया था अबाउट द विजन, यानी वो जो विजन ऑफ फ्यूचर है, उसने फ्यूचर का विजन अपने माइंड में बिठा लिया कि या तो मुझे नॉर्थ कैंपस के कॉलेज में जाना है या मुझे एक रैंक निकालनी है जो एंट्रेंस एग्जाम होने वाले हैं सीयूसेट में। He is very very clear, so he is not being confined to the past. उसको अपनी जो पास्ट की फेलियर्स या पास्ट के जो रिग्रेट्स हैं वो उसका उसमें बंधा नहीं हुआ। उसको जो फ्यूचर की आशा है, ही इज वेरी होपफुल कि yes definitely I will do well in life और बहुत बढ़िया करने वाला हूं। तो पहला स्टेप है आप अपना विजन लिखिए, फ्यूचर के बारे में क्या प्रॉस्पेक्ट देखते हैं, क्या पांच सात साल के बाद अपने आप को देखते हैं, वो आपने डिसाइड करना है। And the second step is the goal.
इस गोल को आप लिखिए राइटिंग के अंदर, क्या आपका गोल है, क्या आपका गोल है अच्छे कॉलेज में, क्या आपका गोल है अच्छे एंट्रेंस में रैंक लाना। Please write down in black and white. अगर किसी कॉलेज में आपका मन है, उस कॉलेज की पिक्चर, फोटोग्राफ निकाल के स्टडी टेबल पे लगा दीजिए। विजुलाइज कीजिए कि आप उस कॉलेज में घुस रहे हैं, उसके गेट आपके लिए ओपन हो रहे हैं, उस फ्लोर पे आप जा रहे हैं जहां पे आपका क्लासरूम है, उस क्लासरूम के अंदर आप एंटर कर रहे हैं और कौन सी पर्टिकुलर बेंच पे आपने बैठना है, वो गोल लीजिए। चाहे वो आईआईएम क्रैक करना हो, चाहे वो बीएमएस हो, चाहे वो श्रीराम कॉलेज हो, वो गोल आपका क्लियर होना चाहिए, वेग नहीं होना चाहिए। और ये हमारा जो रैंचो है उसने जिंदगी में यही किया। पहला अपना विजन क्लियर रखा, दूसरा अपना गोल लिख लिख के डेली बेस पे उसको देखता रहा, रिहर्स करता रहा कि मुझे यहां तक पहुंचना है। Then the planning, as you all know, if you fail to plan, you plan to fail. Planning about what? Your day. आप जो दिन, आप आज का दिन है, क्या आपने कंक्रीट प्लानिंग करी है, कैसे आप उसको यूज करेंगे। लास्ट वीडियो में बताया किस तरह से पूरे डे को दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, productive time and non productive time. उस प्लानिंग के अंदर, उस प्रोडक्टिव टाइम के अंदर टॉपिक, चैप्टर्स लिखेंगे, क्या-क्या करना है, और नॉन प्रोडक्टिव टाइम में भी आपने क्या करना है आपको डिफाइन करना है। This is what is a planning daily basis पे। क्या वो प्लान आप लिख के कर रहे हैं या वर्बल या ओरल? अगर आप वर्बल करते हैं, ओरल करते हैं तो बहुत ही गलत तरीका है। प्लीज अभी इस वीडियो को रोकने के बाद, यानी इस पूरे वीडियो को देखने के बाद पेन डाउन करना, कल का मेरे इस दो जोन में जो प्रोडक्टिव और नॉन प्रोडक्टिव है मैं क्या-क्या करूंगा वो आपको मेंशन करना, और अगर आप करना चाहें तो चैट बॉक्स में लिखिए, उससे कमिटमेंट बढ़ती है और आप फॉलो करेंगे कल से। देन आती है बात एक्शन की। 78% of the student they do only these three steps. वहां पर बात आती है मैसिव एक्शन लेने की, यानी मैसिव डिटरमिन्ड एक्शन जो आपके रिजल्ट में कन्वर्ट हो, जो आपके सक्सेस में कन्वर्ट हो। यहां पर बात आती है 78% बच्चे सिर्फ प्लानिंग करके छोड़ देते हैं और एक्शन नहीं लेते। बाकी के जो 22% स्टूडेंट, ये वही लोग हैं जो जिंदगी के अंदर मिराकल करते हैं, वो अचीव करते हैं जो वो डिजर्व करते थे, जो उनकी आशा थी, जो वो चाहते थे। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहां से यहां तक जाने के लिए आपको ये स्टेप्स करने हैं, और अगर ये स्टेप्स आप लगा लेते हैं, अचीव कर लेते हैं, प्रयास भी करते हैं, तो आप एक बेटर वर्जन बनेंगे। जो आप कल थे आज उससे बेहतर बनेंगे और परसों बहुत बेहतर। तो करना कुछ नहीं है, सिर्फ अपने आप पे बिलीव करना है और पहला स्टेप, फर्म स्टेप लेना है। क्या? Plan your day, visualize your success, visualize your future कि 7 साल के बाद, 10 साल के बाद आप क्या चाहते हैं। जिन लोगों से आप सोच रहे थे कभी मैं मिल नहीं पाऊंगा, आपने टीवी में ऐड देखा होगा जहां पर ऋषभ पंत कहता है मैंने सोचा नहीं था कि कभी महेंद्र सिंह धोनी के साथ मेरी फोटोग्राफ आएगी। तो उसने विजन था उसका, एक विजुलाइज किया उसने और वो हकीकत हुई। क्या आपने एक ऐसा विजन बना रखा है? क्या आपने कभी सोचा है कि क्या मैं इस फिल्म सेलिब्रिटी के साथ मेरी फोटोग्राफ हो, क्या मैं इसके साथ सेल्फी खिंचवा रहा हूं, या कोई टॉप कंपनी जहां पे आपका ड्रीम है जॉब करने का या किसी कंपनी को स्टार्टअप करने का, वो सपना देखिए और उस सपने के लिए ये चार पांच स्टेप लगाइए, definitely you will succeed in your life. तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैंने इस जर्नी को यहां तक आया हूं, इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके आया और वही सक्सेस सीक्रेट्स आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो अब इन तीन बच्चों में से आपने कौन सा बनना है? यस, स्माइल वाला रैंचो बनना है और वो स्टेप्स मैं आपको दे चुका हूं। आई होप यह एफर्ट अच्छा लगा। अगली वीडियो में और भी यूजफुल कंटेंट लेके आएंगे, तब तक बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। हाँ, do like subscribe तो बनता ही है, बिकॉज हम आपके साथ हमेशा हैं, बिकॉज ये जो दौर है वो सिर्फ और सिर्फ आपका सेल्फ मोटिवेशन और self goal, self goal achieve करने के जो तरीके हैं वही आपको सक्सेस दिलाएगा और कोई हेल्प नहीं करेगा, बिकॉज आपकी मदद आपसे बढ़िया कोई नहीं कर सकता। तो इसी वर्ड्स के साथ मिलते हैं एक और यूजफुल वीडियो में। तब तक बहुत अच्छे से अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care, God bless you all और यो।